Hello everyone, welcome to the Rashmi's. महविबा और आज हो पिताएंगे कि केरी पुदीना का पराथा केसे बनाते है? तो केरी पुदीना का पराथा बनाने के लिए बने या आपप लिया है 1 का वीट फ्लार, केरी पुदीना कॉंसेंट्रेट तो ये कल हम लोग ने 3 types of drinks बनायते हैं फ्रम केरी अन पुदीना तो उसमें हम लोग ने use किया था केरी पुदीना concentrate इस concentrate में हम लोग ने डाला है केरी पुदीना, red salt, white salt और सेका हुआ जीरा उसके बार मैंने या पर लिया है red salt, hing, white salt, red chili powder और अजवाइन और oil लिया है पराटे को सेकने के लिए तो आईए शुरू करते है तो एक बोल में हम लोग डाल देंगे आटा अजवाइन, red chili powder, salt, red salt और हमारा केरी पुदीना concentrate और हम लोग इसे अच्छी से mix कर लेंगे जैसे आटा लगाते हैं हम लोग रूटी बनाने के लिए उसी तरीके से अम लोग को इसका आटा लगाना है हम लोग आटा ओयल के साथ लगा रहे हैं तो हम लोग ने टेबल स्पून के तू टी स्पून के करीब और पानी जैसे डो लगाते हैं तो गाइस देखें यह लाइव वीडियो हैं हम लोग लाइव बता रहे हैं कि केरी पोटीना का पराठा कैसे बनता है आलू पराठा गोवी पराठा यह सब तो हम लोग खाते ही हैं और केरी पोटीना पराठा रिफ्रेशिंग भी होता है हेल्दी भी होता है और बहुत टेस्टी होता है तो इससे आप गर पर ज़रूर ट्राइ कीजिएगा तो हम लोग ऑई इसले डालते हैं और के साथ हम लोग मठार है तो हम लोग ने डो में ऑईल डाला था ताकि हमारा डो साइड में स्टिक नहीं हो और सौफ्ट एं कुरकुरी बने हमारी पराठे कि देखिए और अच्छी तरीके से त्यार है तो देखिए लोग ने आप डो ले लिया है आप दोसे तो आटा में रोल करेंगे और जैसे हम लोग पराठा को रोल करते हैं उसी तरीके से इसे रोल कर डएंगे तो गैस में हम लोग ने ये तबा चड़ा दिया है और तब अच्छी तरीके से गरम हो गया है इस पर डाल देंगे हमारा पराठा तो इसे तेल में सेख रहे हैं आप चाहे तो इसे घी में भी सेख सकते हैं दो में हम लोग आप में तेल का मुहीन डाला था तो इस पर डाल देंगे ओएल अब पराठी को दोनों साइट से अच्छी तरीके से बेट कर देंगे अफैंगे एंगे तो गाईस हमारा फ्लेम लो होना चाहिए ताकि हमारा पराठा इवेनली और अच्छे से बेख हो जाए तो देखे हमारा पराठा हो गया है तयार इतनी जल्दी इसे आप घर पर ज़रूर ट्राइ कीजेगा तो पराठी को मैं केरी की लूंजी के साथ सॉफ करूंगी और कर्ड तो यह मैंने राइता बनाया है इसमें मैंने डाला शुगर कर्ड मैंने डाला शुगर रेड शिली पाउडर सॉल्ट और सेका हुआ जीरा इसमें मैंने बुंदी डाला है बुंदी मैंने डायेट ही डाल द और पोदीना और से गार्णिश कर लिया तो देखेभाइस हमारा केरी पोदीना प्राथभ्त अब्स रेढ़ें! यह बोहत थी अलग रेसिपि है क्योंकि आलू पारथभ गोई प्राथभ तो सब जानते हैं की भी पोदीना प्राथभarna मैया लगेगा सब को घर में तो इस रेसिपी को अपने फ्रेंद के साथ जरू शेयर कीजेगा और इस वीडियो को लाइक कीजेगा और तो रश्मी इसको लाइक का फॉलो करना मत भूडेगा ताकि जब भी हम लोग लाइफ जाए आपके पास नौटिफिकेशन आ जाए थैंक यू फॉर वचिं बाई!